Hello everyone, this is Pranav Kumar Singh from IAS Centre. Friends, आज से हम लोग सत्तरवीं BPSC की प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए एक टेस्ट सीरीज को डिस्कशन प्रारंभ किए हैं। आज के इस टेस्ट सीरीज के अंतर्गत मुख्य रूप से एंशिएंट हिस्ट्री से संबंधित हम लोग प्रश्न को डिस्कस करेंगे। एक महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए, IAS PCS centre YouTube channel द्वारा प्री कम मेंस सत्तरवीं BPSC की प्री कम मेंस तैयारी करवाने के लिए अपने YouTube channel IASPCSCentre पर मंथली टारगेट को प्रारंभ किया गया है। तो उस टारगेट को आप लोग फॉलो करिए और अपनी रणनीति अर्थात अपनी तैयारी को धार दीजिए। तो आइए आज का टेस्ट सीरीज डिस्कशन हम लोग प्रारंभ करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अभिलेखों में संस्कृत भाषा का प्रयोग पहली बार कब प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात ईसा की दूसरी शताब्दी में ही अभिलेखों में संस्कृत भाषा का प्रयोग प्रारंभ हो गया था। अब प्रश्न उठता है कि संस्कृत भाषा से संबंधित पहला अभिलेख कौन सा था? तो यदि संस्कृत भाषा से संबंधित पहला लेख की बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा जूनागढ़। जो जूनागढ़ अभिलेख है वह किस शासक से संबंधित है? तो जो जूनागढ़ अभिलेख है वह रुद्रदामन शासक से संबंधित है, जो कि शक वंश का शासक था। रुद्रदामन शक वंश का शासक था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात ईसा की दूसरी सदी। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं सत्य कथन का चयन करिए। पहला कि भारत के प्राचीनतम सिक्कों पर केवल चिन्ह उत्कीर्ण है, कोई लेख नहीं। और दूसरा कि हिंद यवनों ने भारत में सिक्का निर्माण की डाई विधि का प्रचलन प्रारंभ किया। और तीसरा है कि सर्वप्रथम हिंद यूनानियों ने ही स्वर्ण मुद्राएं जारी की। तो देखिए इसमें तीनों स्टेटमेंट है वह सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपरोक्त सभी। अब महत्वपूर्ण बात हम लोग यहाँ देख लेते हैं कि देखिए भारत में सिक्का निर्माण की जो डाई विधि का पद्धति है उसका निर्माण तो यद्यपि हिंद यवनों ने किया, लेकिन सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के, सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के तो किस शासक या किस वंश ने जारी किए, तो इसका आंसर हो जाता कुषाणों ने। सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के कुषाण वंश के शासकों ने जारी किए तथा सबसे अधिक स्वर्ण मुद्राएं, यदि यह भी प्रश्न पूछ लेता कि सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा किस वंश के शासक द्वारा जारी किया गया, सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा, तो इसका आंसर हो जाता गुप्त। तो आप लोग इसे भी याद रखिएगा, सर्वाधिक स्वर्ण मुद्रा गुप्त वंश के शासकों ने जारी किए तथा सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण मुद्रा कुषाण वंश के शासकों ने जारी किए। तो इस प्रश्न का आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर मूव करते हैं। तो तीसरा नंबर प्रश्न है, पूरा पूर्व पूरा पाषाण काल के स्थल और उसके क्षेत्र का मिलान करें। एक तरफ स्थल दिया हुआ है, दूसरे तरफ उस स्थल से संबंधित क्षेत्र दिया हुआ है। तो देखिए यह जो पहलगांव है यह कश्मीर में स्थित है और दूसरा, दूसरा जो बेलन घाटी है यह बेलन घाटी उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिला में ही अवस्थित है, अर्थात ए का आंसर हो जाएगा वन और बी का आंसर हो जाएगा टू। तीसरा है अर्थात सी में है नेवासा। तो ध्यान दीजिएगा यह जो नेवासा है वह महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में ही अवस्थित है। तो सी का हो जाएगा तीन। तो अर्थात जो ऑप्शन नंबर डी है अट्टिरामपक्कम, यह तमिलनाडु में अवस्थित है। तो इस विकल्प के अनुसार ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न कथन पर विचार करें एवं सत्य कथन का चयन करें। देखिए प्रश्न है, निम्न कथन पर विचार करें एवं उपरोक्त में से कौन सा कथन गलत है, अर्थात इस प्रश्न में हमें गलत कथन का चयन करना है। पहला कि पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में पूरा पाषाण काल के आदि मानव का कोई जीवाश्म नहीं मिला है। दूसरा है कि भारत में प्रागैतिहासिक मानव का प्राचीनतम जीवाश्म नर्मदा घाटी क्षेत्र में हथनौरा से मिला है, यह सही है। और तीसरा कि मनुष्य का उद्भव स्थान अफ्रीका को माना जाता है, यह भी सही है। और पहला कि पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में पूरा पाषाण काल में आदि मानव का कोई साक्ष्य नहीं मिला है, यह भी सही है। अर्थात जो प्रश्न है कि कौन सा कथन गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात इनमें से कोई नहीं, अर्थात उपरोक्त चारों सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्यपाषाण काल में प्रयुक्त होने वाले छोटे उपकरणों को क्या कहा जाता था? तो देखिए जो मध्यपाषाण काल में प्रयुक्त होने वाले जो छोटे उपकरण है ना, उनको माइक्रोलिथ कहा जाता था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात माइक्रोलिथ। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्यपाषाणकालीन मानव अस्थि पंजर के कुछ अवशेष निम्न में से कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा महदाहा। मुख्य रूप से दो स्थानों से मानव अस्थि पंजर के साक्ष्य मिला है, एक महदाहा है और दूसरा सराय नहर। तो आप लोग इसे याद रखिएगा, महदाहा और सराय नहर से मानव अस्थि पंजर के अवशेष मध्यपाषाणकालीन अवशेष प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन नवपाषाणकालीन स्थल बिहार से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात चिरांद। इसके अतिरिक्त एक और है चिरांद एवं चेचर, यह दोनों प्रसिद्ध हैं जो कि बिहार में नवपाषाणकालीन स्थल है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात चिरांद। नेक्स्ट प्रश्न है, आठवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस काल में मानव में अस्थायी निवास की प्रवृत्ति विकसित हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात नवपाषाणकालीन समय से भारत में आ, या मानव की अस्थायी निवास की प्रवृत्ति का विकास हुआ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात नवपाषाणकालीन। आप लोग ध्यान दीजिएगा, कृषि एवं पहिए का आविष्कार भी नवपाषाण काल में ही हुआ था। कृषि और पहिया का आविष्कार भी नवपाषाण काल में ही हुआ था। तो इस लेकिन यह जो प्रश्न है कि किस काल में मानव के स्थायी निवास की प्रवृत्ति विकसित हुई, तो इसका आंसर तो यद्यपि हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लेकिन सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि कृषि एवं पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ है, तो इसका आंसर भी हो जाएगा नवपाषाण काल में ही। नेक्स्ट प्रश्न है, नवपाषाण काल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करिए एवं कौन सा कथन सही है, अर्थात सही कथन का चयन करना है। तो देखिए जो पहला नंबर स्टेटमेंट है, सर्वप्रथम 1860 में ली मेसुरियर ने इस काल का प्रथम प्रस्तर उपकरण उत्तर प्रदेश की टोंस नदी की घाटी से प्राप्त किया, यह सही है। और दूसरा कि इसके समय के निवासी सबसे पुराने कृषक समुदाय के थे, यह भी सही है। और तीसरा कि ये मिट्टी और सरकंडे के बने गोलाकार या आयताकार घरों में रहते थे, यह भी सही है। अर्थात इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट प्रश्न है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग प्रारंभ किया था? तो देखिए, मानव ने सर्वप्रथम तांबा का उपयोग किया था, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ग्यारह नंबर प्रश्न है, नवपाषाण काल में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य निम्न में से कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो नवपाषाण काल में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कोल्डिहवा से प्राप्त हुआ है। अब प्रश्न आता है कि यह जो कोल्डिहवा है वह भारत के किस राज्य में अवस्थित है? तो कोल्डिहवा भारत के यूपी राज्य के इलाहाबाद क्षेत्र में अवस्थित है। तो आप लोग इसे याद रखिएगा, कोल्डिहवा जो है भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के इलाहाबाद में अवस्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु सभ्यता को किस युग या काल में रखा जा सकता है? तो यह जो सिंधु सभ्यता है उसे आद्य ऐतिहासिक काल में रखा जाता है। तो इस इस प्रश्न के अनुसार ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पिगट ने सिंधु घाटी सभ्यता के किन दो स्थलों को जुड़वा राजधानी की संज्ञा दी है? तो देखिए, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को पिगट ने सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी कहा है। अब हड़प्पा, देखिए हड़प्पा की यदि बात करें तो हड़प्पा की खोज 1921 ईस्वी में किया गया था, अर्थात हड़प्पा का खोज सबसे पहले 1921 ईस्वी में ही किया गया था। इसी कारण सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो आप लोग इसे भी याद रखिए। सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से किस कारण जाना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा कि चूंकि 1921 ईस्वी में सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा स्थल की खोज की गई थी, इसी कारण सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो प्रश्न के अनुसार ऑप्शन नंबर बी कि पिगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी कहा है, तो आंसर, आंसर हो जाएगा option number B. Next forty number प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें एवं कौन सा कथन गलत है, अर्थात उपयुक्त में से गलत कथन का चयन करना है। पहला कि सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल सही। दूसरा, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को कांस्य निर्माण की तकनीकी की जानकारी थी, यह भी सही है। और तीसरा कि हड़प्पा वासियों ने अपने औजार और उपकरण के निर्माण के लिए तांबे का सर्वाधिक प्रयोग किया, यह भी सही है। अर्थात ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई गलत नहीं है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात उपयुक्त तीनों सही है। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात पूर्व से पश्चिम इसका विस्तार था 1600 किलोमीटर, जबकि यदि उत्तर दक्षिण नॉर्थ टू साउथ यदि इसका विस्तार की बात करें तो वह था 1400 किलोमीटर। तो आप लोग इसे याद रखिए, नॉर्थ टू साउथ उत्तर से दक्षिण सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार था 1400 किलोमीटर और पूरब से पश्चिम अर्थात ईस्ट टू वेस्ट इसका विस्तार था 1600 किलोमीटर। चलिए सोलहवां नंबर प्रश्न को हम लोग मूव करते हैं। तो सोलहवां नंबर प्रश्न है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल भारत के किस राज्य से प्राप्त हुए हैं या भारत के किस राज्य में खोजे गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात तो गुजरात राज्य में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के सर्वाधिक सिंधु घाटी स्थल प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं कौन सा कथन सही है, सत्य कथन का चयन करें। पहला, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो है और दूसरा कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है। देखिए दो प्रश्न है, पहला जिस लेकिन जिसमें दोनों में बात किया गया है सबसे बड़ा स्थल की, लेकिन जो पहला है वह कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता, यदि संपूर्ण सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो उसका सबसे बड़ा स्थल जो है कि मोहनजोदड़ो है, बिल्कुल सही है। और दूसरा प्रश्न कह रहा है कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है, यह भी सही है। अर्थात इस प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात एक एवं दो दोनों ही सही है। नेक्स्ट अठारहवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों का सही मिलान करना है। तो आप लोग ध्यान दीजिए, देखिए सर्वाधिक पश्चिमी पुरा स्थल सुतकांगेडोर, यह सही है। दूसरा सर्वाधिक पूर्वी पुरा स्थल आलमगीरपुर, यह भी सही है। और तीसरा कि सर्वाधिक उत्तरी पुरा स्थल मांदा, यह भी सही है। और चौथा सर्वाधिक दक्षिणी पुरा स्थल दाइमाबाद, यह भी सही है। अर्थात इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात एक दो तीन एवं चार, चारों कथन सही है। नेक्स्ट उन्नीसवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह था? तो आप सभी लोग जानते होंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में दो प्रमुख बंदरगाह थे, लोथल और सुतकोटदा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोथल और सुतकोटदा। यदि लोथल की बात करें तो मुख्य रूप से भोगवा नदी के तट पर अवस्थित है, लेकिन यह जो लोथल और सुतकोटदा ये जो दोनों है वह भारत के गुजरात राज्य में अवस्थित है। तो इस, इस प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोथल और सुतकोटदा। लोथल किस नदी के तट पर अवस्थित है? तो भोगवा नदी के तट पर। और लोथल और सुतकोटदा ये दोनों गुजरात राज्य में वर्तमान समय में अवस्थित हैं। चलिए बीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से नर्तकी की एक कांस्य की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात मोहनजोदड़ो से कांसे की एक नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। अर्थात यह जो नर्तकी की मूर्ति है वह किस धातु की बनी हुई थी? तो यह जो नर्तकी की मूर्ति है वह कांसा धातु की बनी हुई थी। तो प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात मोहनजोदड़ो से नर्तकी की कांस्य की मूर्ति प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो की यदि बात करें तो मोहनजोदड़ो का उत्खनन 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी, आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का उत्खनन 1922 ईस्वी में किया था। <coughs> सॉरी। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं सत्य कथन का चयन करें। पहला प्रश्न है, पहला ऑप्शन है कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक थी।
यह बिल्कुल सही है। दूसरा, सिंधु घाटी एक ग्रामीण सभ्यता थी, यह गलत है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता जो थी वह नगरीय सभ्यता थी। तीसरा, सिंधु घाटी के कई नगरों में मंदिर के अवशेष प्राप्त हुए हैं, यह भी गलत है। उसमें मंदिर के अवशेष नहीं मुख्य रूप से बल्कि वह प्रकृति की पूजा की जाती थी। तो इस प्रश्न का अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात केवल एक सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल भारत में अवस्थित हैं? तो ध्यान दीजिएगा, यदि सूत कांगडोर की बात करें तो यह भारत के पंजाब में अवस्थित है। देखिए सॉरी, यह जो सूत कांगडोर है वह पंजाब में ही अवस्थित है, लेकिन यह भारत नहीं बल्कि यह पाकिस्तान के पं, पंजाब प्रांत में अवस्थित है। दूसरा है चन्हुदड़ो, तो यह जो चन्हुदड़ो है यह भी पंजाब पाकिस्तान में अवस्थित है, तो इसे भी आप लोग ध्यान दीजिए, चन्हुदड़ो पाकिस्तान में अवस्थित है। कोटदीजी, कोटदीजी भी पाकिस्तान में अवस्थित है। और तीसरा है वह कालीबंगा, कालीबंगा भारत के राजस्थान में अवस्थित है। तो इस प्रश्न का कि निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल भारत में अवस्थित है, ऑप्शन नंबर डी कालीबंगा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन हड़प्पाई बस्ती अफगानिस्तान से प्राप्त हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान दीजिए प्रश्न कह रहा है कि कौन सा हड़प्पाई बस्ती अफगानिस्तान से प्राप्त हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात मुंडीगाक की जो बस्ती है, मुंडीगाक बस्ती वह अफगानिस्तान से प्राप्त हुई है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चौबीसवां नंबर प्रश्न की ओर हम लोग अब मूव करते हैं। तो चौबीसवां नंबर प्रश्न है, सैंधव सभ्यता के स्थल एवं नदी का सही मिलान करना है। तो देखिए यह जो हड़प्पा है वह रावी नदी के तट पर अवस्थित है, अर्थात ए का हो जाएगा दो। <coughs> सॉरी, दूसरा है मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर अवस्थित है, बी का हो जाएगा तीन। नेक्स्ट है लोथल, लोथल जो है वह भोगवा नदी के तट पर अवस्थित है, अर्थात सी का हो जाएगा एक। और धौलावीरा है वह लूनी नदी के तट पर अवस्थित है, तो डी का हो जाएगा चार, अर्थात इस प्रश्न का आंसर निकल कर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात दो तीन एक चार। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल एवं उत्खनन में प्राप्त साक्ष्य का सही मिलान करें एवं जो कूट दिया हुआ है उस कूट के अनुसार आंसर को सिलेक्ट करना है। तो देखिए मनके बनाने के कारखाने, मनके बनाने के जो कारखाने हैं वह लोथल से प्राप्त हुए हैं, अर्थात ए का हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट है बी में जूते हुए खेत, जूते हुए खेत कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं, अर्थात बी का भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट है मिट्टी के बने हल, ध्यान दीजिएगा यह जो मिट्टी के बने हल हैं वह बनावली से प्राप्त हुआ है, अर्थात सी का हो जाएगा तीन। और नेक्स्ट है कांसे के खिलौना गाड़ी, तो जो कांसे के खिलौना गाड़ी है वह चन्हुदड़ों से प्राप्त हुआ है, तो डी का हो जाएगा चार। और नेक्स्ट ऑप्शन नंबर ई बर्तन पर मछुआरे का चित्र वह हड़प्पा से प्राप्त हुआ है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात एक दो तीन चार और पाँच।
नेक्स्ट छब्बीसवां नंबर प्रश्न है, सैंधव सभ्यता के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, सैंधव वासी मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट कि चावल का सर्वप्रथम साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुआ है, यह भी सही है। सैंधव सभ्यता की मुख्य फसलें गेहूं एवं जौ थी, यह भी सही है। और नेक्स्ट है, सैंधव सभ्यता का समाज पितृसत्तात्मक था, यह गलत है। सैंधव समाज, सैंधव जो समाज था वह मुख्य रूप से मातृसत्तात्मक समाज था। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात जो सैंधव समाज है पितृसत्तात्मक नहीं बल्कि मातृसत्तात्मक समाज था। नेक्स्ट सत्ताईस नंबर प्रश्न है, भारतीय प्राग इतिहास का पिता निम्न में से किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Robert Bruce Foote को भारतीय प्राग इतिहास का पिता कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस युग को चालकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है? तो देखिए जो ताम्रपाषाण युग है उसे चालकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है, अर्थात इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, प्राग ऐतिहासिक काल में गुफाओं के शैल चित्रों के लिए निम्न में से क्या प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात जो मध्य प्रदेश का भीमबेटका गुफा है वह अपनी शैल चित्रों के लिए विख्यात है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भीमबेटका की गुफाएं। अब यदि भीमबेटका की गुफाएं की बात करें तो यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिला में है। आप लोग यह भी याद रखिए, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में भीमबेटका की गुफाएं हैं जो कि अपने शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट प्रश्न तीसवा नंबर प्रश्न है, सही सुमेलित नहीं है, अर्थात जो स्टेट पांच ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। पहला, भारतीय पुरातत्व का जनक अलेक्जेंडर कनिंघम को जाना जाता है, यह बिल्कुल सही है। दूसरा, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के, के प्रथम महानिदेशक थे वह सर जॉन मार्शल थे, यह भी सही है। और नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय मध्य प्रदेश को भोपाल में है, यह भी सही है। और नेक्स्ट है कि भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य बुर्ज होम से मिला है, यह गलत है। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य नर्मदा घाटी से प्राप्त हुआ। तो आप लोग इसे याद रखिए, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ है, तो आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी घाटी से। नेक्स्ट प्रश्न है, सैंधव सभ्यता का एकमात्र पूरा स्थल जहां से वक्राकार ईंटें मिली हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात चन्हुदड़ो। आप लोग यह भी ध्यान रखिए कि चन्हुदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र स्थल है। सिंधु घाटी सभ्यता का चन्हुदड़ो एकमात्र स्थल है जिसे कि किलाबंदी नहीं किया गया है। अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता में जितने भी स्थल थे सारे को किलाबंदी किया गया था, लेकिन चन्हुदड़ो ही एकमात्र ऐसा स्थल है या एकमात्र ऐसा शहर है जिसका कि किलाबंदी नहीं किया गया था।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग मूव करते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का वह कौन सा पूरा स्थल है जहां से प्राप्त मृदभांड पर चित्र उकेरा गया है जिस पर एक कौवा और एक लोमड़ी उत्कीर्ण है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात लोथल। अब प्रश्न उठता है कि लोथल किस नदी के तट पर अवस्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा भोगवा। लोथल जो है वह भोगवा नदी के तट पर अवस्थित है। चलिए तैतीस नंबर प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का वह नगर जो अन्य नगरों के विपरीत यह नगर दो भागों गढ़ी और आवास क्षेत्र में विभाजित था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अर्थात सुरकोटदा। अब यह जो सुरकोटदा है वह पाकिस्तान में चला गया है, यथार्थ वर्तमान समय में यह पाकिस्तान देश में अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को है, चौंतीस नंबर प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के पूरा स्थल धौलावीरा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? धौलावीरा का शाब्दिक अर्थ है सफेद कुआं, अर्थात ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पैंतीसवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में सत्य कथन का चयन करें। पहला, प्रत्येक आवास के बीच में एक आंगन होता था, बिल्कुल सही। दूसरा, व्यापार और वाणिज्य इस समय उन्नत अवस्था में थी, यह भी सही है। और तीसरा, समाधान की तीन पद्धति इस समय प्राप्त हुई है, यह भी सही है। और चौथा कि धातु से प्राप्त एक भी मूर्तियां प्राप्त नहीं हुई, सॉरी धातु से बनाई गई एक भी मूर्तियां सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं है, यह गलत है, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था कि मोहनजोदड़ो से एक कांसे की नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो से कांसे की एक नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था। तो अर्थात जो चौथा नंबर स्टेटमेंट है वह गलत हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर डी एक, दो एवं तीन आ, सही आंसर निकल कर आ रहा है। छत्तीसवां नंबर प्रश्न है, सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय किसे प्रदान किया जाता है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अर्थात वैश्विक स्तर पर सबसे पहले अर्थात सर्वप्रथम कपास उत्पादन करने का श्रेय सिंधु घाटी सभ्यता को दिया जाता है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सैंतीसवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? पहला लोथल, यह गुजरात में अवस्थित है, यह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट कालीबंगा, यह राजस्थान में अवस्थित है, यह भी सही है। रोपड़ पंजाब, रोपड़ जो है हरियाणा नहीं बल्कि रोपड़ पंजाब में अवस्थित है, तो आप लोग इसे याद रखिए रोपड़ पंजाब में है। और चौथा नंबर है आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, यह भी सही है। अर्थात इस प्रश्न का आंसर निकल कर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि जो रोपड़ है हरियाणा नहीं बल्कि पंजाब राज्य में है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के पूरा स्थल धौलावीरा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, अर्थात कौन सा कथन गलत है। देखिए आप लोग प्रश्न जब सॉल्व करते हैं तो आप लोग को ध्यान देना है, क्योंकि प्रश्न में कभी-कभी दे देता है कि कौन सा कथन सही नहीं है और कौन सा कथन सही है, तो आप लोग दोनों पर इस, इस समय अच्छी तरीके से ध्यान देकर बनाने की जरूरत है। सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसमें गलत स्टेटमेंट का चयन करना है।
तो पहला कह रहा है कि यहाँ से शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण प्राप्त हुए हैं, बिल्कुल सही। दूसरा, यह राजस्थान में अवस्थित है, यह गलत है क्योंकि धौलावीरा राजस्थान में नहीं बल्कि किस राज्य में अवस्थित है? गुजरात राज्य में धौलावीरा अवस्थित है। नेक्स्ट, यहाँ से उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, बिल्कुल सही। और यह नगर तीन भागों में विभाजित था, यह भी सही है। तो इस प्रश्न के अनुसार जो आंसर निकल कर आ रहा है वह है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यह जो धौलावीरा है वह भारत के गुजरात राज्य में अवस्थित है, जो किस लिए प्रसिद्ध है? अपने उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था के लिए धौलावीरा राज्य भारत में प्रसिद्ध है। नेक्स्ट उनतालीसवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल तथा वहां से प्राप्त साक्ष्य का सही मिलान करें। देखिए, यदि वृषभ मुद्रा की बात करें तो जो वृषभ मुद्रा है वह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है, अर्थात ए का हो जाएगा वन। नेक्स्ट मृण मट्टिका, ये जो मृण मट्टिका है वो कालीबंगा से प्राप्त हुआ है, तो बी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। और नेक्स्ट है आर सैंतीस समाधान, तो आर सैंतीस समाधान हड़प्पा से प्राप्त हुआ है, सी का हो जाएगा थ्री। और नेक्स्ट है कुत्तों को मालिक के साथ दफनाना, इसका साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? रोपड़ से प्राप्त हुआ है, तो डी का आंसर हो जाएगा चार। तो इस प्रश्न के अनुसार आंसर निकल कर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, अर्थात एक दो तीन एवं चार। नेक्स्ट चालीसवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में सही कथन का चयन करें। पहला, पशु शेर के अवशेष अभी तक सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए हैं, यह बिल्कुल सही है। दूसरा, पशु घोड़ा, गाय, सिंह एवं ऊंट का अंकन इस संस्कृति के मुहरों पर नहीं मिलता है, यह भी सही है। नेक्स्ट, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य इस संस्कृति से ही प्राप्त हुए हैं, यह सही है। और नेक्स्ट की इस संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत सिर्फ और सिर्फ पुरातात्विक खुदाई है, यह भी सही है। अर्थात जो ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त सभी इस आ, सही कथन है, उपयुक्त सभी अर्थात एक दो तीन एवं चार चारों सही है। नेक्स्ट इकतालीसवां नंबर प्रश्न है, वह सैंधवकालीन पूरा स्थल जहां से द्विशव संस्कार का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात लोथल एवं कालीबंगा से द्विशव संस्कार अर्थात डबल बैरियर, डबल बैरियर के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं लोथल एवं कालीबंगा से। नेक्स्ट बयालीसवां नंबर प्रश्न को अब हम लोग मूव करते हैं, तो बयालीसवां नंबर प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति की लिपि भाव चित्रात्मक है तथा प्रत्येक अक्षर किसी ध्वनि भाव या वस्तु का एक सूचक है। यह लिपि दाईं से बाईं ओर तथा पुनः बाईं से दाईं ओर लिखी जाती थी। इस पद्धति को क्या कहा जाता था? अर्थात हड़प्पा संस्कृति की जो लिपि थी जो कि भाव चित्रात्मक है, तो इस पद्धति को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात बोस्ट्रोफेदन। इस पद्धति को बोस्ट्रोफेदन के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट तैंतालीस नंबर प्रश्न है, सैंधव सभ्यता के स्थल तथा उसके उत्खननकर्ता का सही युग्म है।
धौलावीरा इसकी उत्खनन करता था, धौलावीरा की खोज जेपी जोशी ने किया है, यह बिल्कुल सही है। Next Lothal S R Rao, यह भी सही है। हड़प्पा इसकी खोज राखल दास बनर्जी ने, बल्कि हड़प्पा की खोज किसने किया है? दयाराम साहनी। तो आप लोग इसे याद रखिए, हड़प्पा की खोज किसने किया है? दयाराम साहनी। हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी। और यदि राखल दास बनर्जी की बात रहता तो राखल दास बनर्जी किसकी खोज किए हैं? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो की खोज उन्नीस सौ कब? उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी ने की। और रोपड़, तो रोपड़ की खोज यज्ञदत्त शर्मा द्वारा किया गया था, यह बिल्कुल सही है। अर्थात इस प्रश्न का आंसर आंसर हो जाएगा उसके उत्खननकर्ता का सही युग्म है। तो देखिए सैंधव सभ्यता के स्थल तथा उसके उत्खननकर्ता का सही युग्म की यदि बात करें, प्रश्न यहाँ गलत हो गया है, सही युग्म नहीं है। यदि प्रश्न रहता कि सही युग्म नहीं है तो इसका आंसर निकल कर आ रहा था ऑप्शन नंबर सी अर्थात हड़प्पा, क्योंकि हड़प्पा की जो है वह दयाराम साहनी हड़प्पा की खोज किए हैं और राखल दास बनर्जी हैं वह मोहनजोदड़ो की खोज किए हैं राखल दास बनर्जी। इसके अलावा जो ऑप्शन नंबर ए बी एवं डी है वह तीनों सही हैं, क्योंकि धौलावीरा की खोज जेपी जोशी, लोथल की खोज एस आर राव और रोपड़ की खोज यज्ञदत्त शर्मा द्वारा किया गया है। तो प्रश्न में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। चलिए चौवालीसवां नंबर प्रश्न को हम लोग मूव करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का महान स्नानागार किस पूरा स्थल से प्राप्त हुआ है? तो जो महान स्नानागार था वह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है और मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में किनके द्वारा किया गया था? तो आर डी बनर्जी अर्थात राखल दास बनर्जी द्वारा 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खोज किया गया था। और यह जो महान स्नानागार था इसका यदि क्षेत्रफल की बात करें कि कितने क्षेत्रफल में जो स्नानागार था वह विद्यमान था उस समय, तो इसका क्षेत्रफल था 150 मल्टीप्लाई बाय 75 अर्थात 150 गुना 75 मीटर क्षेत्रफल में महान स्नानागार विद्यमान था, जो कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ। और मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी द्वारा किया गया था। नेक्स्ट पैंतालीसवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के संदर्भ में ध्यान दीजिएगा, प्रश्न कर रहा सिंधु घाटी सभ्यता के पतन अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता के विनाश के संदर्भ में सही उगम का चयन करना है। तो देखिए पहला है एम आर साहनी। तो एम आर जो साहनी है उसके द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का क्या कारण माना गया है? तो देखिए एम आर साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता का पतन मानते हैं भूगर्भिक परिवर्तन को, अर्थात ए का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट है जॉन मार्शल। तो जॉन मार्शल ने सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का कारण माना है प्रशासनिक शिथिलता, शिथिलता अर्थात बी का हो जाएगा टू। नेक्स्ट है ऑरेल स्टाइन। तो ऑरेल स्टाइन ने जलवायु परिवर्तन को सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का कारण मानते हैं, तो सी का हो जाएगा चार। और नेक्स्ट है अर्नेस्ट मैके। तो इन दोनों ने बाढ़ को सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का कारण माना है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी का तीन, अर्थात इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर एक, एक दो तीन एवं देखिए इस प्रश्न के answer option number D, sorry इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर डी एक दो चार एवं तीन सही आंसर निकल कर आ रहा है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट छियालीसवां नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में टीन किस देश से आयोजित किस देश से आयात किया जाता था? तो आप लोग सारे लोग जानते होंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के समय यह जो टीन था वह अफगानिस्तान से टीन आयातित किया जाता। ध्यान दीजिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के समय अफगानिस्तान से मुख्य रूप से तीन खनिज आयात किए जाते थे, सोना, सोना के अतिरिक्त टीन और टीन के अलावा एक और खनिज था वह सीसा। ये जो तीन खनिज थे वह अफगानिस्तान से आयात किए जाते थे। जबकि यदि खेतड़ी की बात करें तो खेतड़ी जो कि राजस्थान में अवस्थित है, यहाँ से मुख्य रूप से कॉपर यानी कि तांबा आयातित किया जाता था और फारस से मुख्य रूप से गोल्ड यानी कि सोना फारस से भी आयातित किया जाता था। और दक्षिणी भारत की बात करें तो दक्षिणी भारत से मुख्य रूप से शंख वगैरह आयातित किए जाते थे। तो इस प्रश्न के अनुसार कि टीन किस देश से आयात किया जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अर्थात अफगानिस्तान। नेक्स्ट प्रश्न है, हड़प्पा के समान आवास क्षेत्र के दक्षिण क्षेत्रों में स्थित कब्रिस्तान को किस नाम से जाना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर सैंतीस वाला जो कब्रिस्तान है उसे आर सैंतीस के नाम से जाना गया है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। यदि आर सैंतीस की बात करें यह कब्रिस्तान किस स्थल से प्राप्त हुआ है, तो यह जो आर सैंतीस कब्रिस्तान है वह हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुआ। आप लोग इसे याद रखिए, हड़प्पा से आर सैंतीस नामक समाधान प्राप्त हुआ है। अब यदि हड़प्पा की बात करें कि हड़प्पा की खोज किसने की, तो हड़प्पा की खोज 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी द्वारा किया गया था। दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा की खोज 1921 ईस्वी में किया गया था और हड़प्पा से ही आर सैंतीस नामक एक समाधान प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट अड़तालीस नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता के रूप में द्रविड़ों को निम्न में से किसने मान्यता दी है? अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता का निर्माता द्रविड़ को निम्न में से किसने मान्यता दी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात राखाल दास बनर्जी द्वारा बताया गया कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो निर्माण किया गया था वह द्रविड़ प्रजातियों द्वारा किया गया था। नेक्स्ट उनचासवां नंबर प्रश्न को हम लोग मूव करते हैं। तो जो उनचासवां नंबर प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस पूरा स्थल से हाथ से बना हुआ सूती कपड़े का एक टुकड़ा प्राप्त हुआ है। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न कर रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से हाथ से बना हुआ सूती कपड़े का एक साक्ष्य प्राप्त हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट पचासवां नंबर प्रश्न है, निम्न कथनों में कौन सा कथन गलत है? ध्यान दीजिए, प्रश्न है कौन सा कथन गलत है, अर्थात जो यह जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं इन्हीं चार ऑप्शन में से इस प्रश्न में हमें गलत स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। पहला, सिंधु सभ्यता के लोगों के लिए कुबड़ वाला साड़ सर्वाधिक प्रिय पशु था, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का प्रयोग संभवतः सैंधव घाटी सभ्यता के लिए किया गया है, यह भी सही है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति को अपनाई थी, यह भी सही है। नेक्स्ट, पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति हड़प्पा सभ्यता के समय में प्रचलित नहीं थी। ध्यान दीजिए, यह कह रहा है कि पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति हड़प्पा सभ्यता के समय में प्रचलित नहीं थी, यह गलत है क्योंकि ये व्यवस्था भी पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति की व्यवस्था भी हड़प्पा सभ्यता के समय में प्रचलित थी। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात पर्दा प्रथा एवं वेश्या प्रथा हड़प्पा सभ्यता में प्रचलित नहीं थी, यह स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट इक्यावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? ध्यान दीजिए, प्रश्न कर रहा कौन सा कथन सही है। पहला, सैंधव सभ्यता से केवल पशु पक्षियों के ही मृण मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। दूसरा कह रहा है कि सैंधव सभ्यता की मृण मूर्तियों में नर की अपेक्षा सर्वाधिक नारी की मृण मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। प्रश्न कह रहा है कौन सा कथन सही है? तो यदि पहला की बात करें तो पहला गलत है कि सिर्फ और सिर्फ पशु पक्षी की मृण मूर्तियां ही नहीं बल्कि मानव की भी मृण मूर्तियां सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त हुई हैं, अर्थात पहला नंबर स्टेटमेंट गलत हो गया। और दूसरा कि नर की अपेक्षा अर्थात पुरुष की अपेक्षा नारी नारी पर ज़्यादा बल दिया गया है, तो दूसरा नंबर स्टेटमेंट सही है। तो इस प्रश्न का आंसर आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अर्थात केवल और केवल दो। नेक्स्ट बावन नंबर प्रश्न है, ऋग्वेदकालीन आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ध्यान दीजिए, प्रश्न कह रहा है कौन सा कथन सही है। तो देखिए पहला नंबर स्टेटमेंट है कि ऋग्वेदकालीन आर्य कवच और शिरस्त्राण हेलमेट का उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में इनके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। यह स्टेटमेंट सही है। दूसरा, ऋग्वेदकालीन आर्य को स्वर्ण, चांदी और ताम्र का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी के लोगों को केवल और केवल तांबा और लोहे का ज्ञान था। यह स्टेटमेंट गलत है। और तीसरा कि ऋग्वेदकालीन आर्यों ने घोड़े को पालतू पशु बनाया बना लिया था, जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि सिंधु घाटी के लोग इस पशु को जानते थे। यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही। और चौथा, सैंधव सभ्यता में पर्दा प्रथा प्रचलित थी, जबकि वैदिक सभ्यता में पर्दा प्रथा प्रचलन का अभाव था। यह भी सही है। अर्थात इस प्रश्न का अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात एक, तीन एवं चार, क्योंकि जो दूसरा नंबर स्टेटमेंट है वह गलत है। नेक्स्ट तिरपन नंबर प्रश्न है, ऋग्वैदिक काल में बाजपति होता था, अर्थात बाजपति को जो कि ऋग्वेदकालीन ऋग्वैदिक समय का एक अधिकारी था बाजपति, वह किसका प्रधान था? तो देखिए यह जो बाजपति था वह गोचर भूमि का अधिकारी था। गोचर भूमि का अधिकारी को हम लोग बाजपति कहते थे। यदि ग्राम के मुखिया की बात करते हैं तो ग्राम के मुखिया को हम लोग ग्रामीणी कहते हैं। तो आप लोग इसे याद रखिए, ग्राम के मुखिया को किस नाम से जाना जाता था? तो ग्राम के मुखिया को ग्रामीणी के नाम से जाना जाता था। लेकिन प्रश्न है कि ऋग्वैदिक काल में बाजपति किसका अधिकारी होता था? तो जो बाजपति है वह गोचर भूमि का अधिकारी होता था, अर्थात ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है, किस अभिलेख से ज्ञात होता है कि आर्यों की एक शाखा ईरान से भारत में आई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात कस्सी अभिलेख से प्राप्त होता है कि आर्यों की आर्यों की एक जो शाखा थी वह ईरान से भी भारत आई थी। या जो कस्सी अभिलेख है इसकी खोज की गई थी सोलह सौ सोलह सौ ईसा पूर्व में। तो आप लोग याद रखिए कस्सी अभिलेख की खोज की गई थी सोलह सौ ईसा पूर्व में, और यही कस्सी अभिलेख है जिससे प्राप्त हो, जिससे पता चलता है कि आर्यों की एक जो शाखा थी वह ईरान से भारत में आई थी। चलिए पचपन नंबर प्रश्न की ओर हम लोग मूव करते हैं। तो पचपन नंबर प्रश्न है, मैक्स मुलर ने आर्यों का मूल स्थान कहाँ बताया है? तो देखिए यह जो मैक्स मुलर है वह आर्यों का मुख्य स्थान मध्य एशिया को बताया है, अर्थात इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात मैक्स मुलर द्वारा आर्यों का मूल स्थान मध्य एशिया को बताया गया। लेकिन यदि हम लोग हिमालय प्रदेश की बात करें तो हिमालय प्रदेश आर्यों का मुख्य स्थान एल डी कल्ला द्वारा बताया गया। तो आप लोग याद रखिए एल डी कल्ला ने हिमालय प्रदेश को आर्यों का मुख्य निवास स्थान बताया। जबकि यदि तिब्बत प्रदेश की बात करें तो ध्यान दीजिए, तिब्बत प्रदेश को आर्यों का मूल निवास स्थान दयानंद सरस्वती ने तिब्बत प्रदेश को आर्यों का मूल निवास स्थान बताया। किसने बताया? दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट है उत्तरी ध्रुव। तो उत्तरी ध्रुव को आर्यों का मुख्य निवास स्थान बाल गंगाधर तिलक द्वारा उत्तरी ध्रुव को आर्यों का मूल निवास स्थान बताया गया था और मध्य एशिया को आर्यों का मूल निवास स्थान मैक्स मुलर ने बताया। तो प्रश्न है मैक्स मुलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ बताया? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात मध्य एशिया। नेक्स्ट है ऋग्वेद में आर्यों के जिन पांच कबीलों का उल्लेख मिलता है उनमें निम्न में से कौन शामिल नहीं है? ध्यान दीजिए, तो ऑप्शन नंबर डी अर्थात अकीनन उन पांच कबीलों में शामिल नहीं थे। यदि पांच कबीलों की बात करें तो पहला पूर्व बिल्कुल सही है, दूसरा यदु भी सही है, तीसरा अनु भी सही है और चौथा की यदि बात करें तो चौथा है द्रहु। आप लोग इसे याद रखिए, चौथा है द्रहु और पांचवा है वह है तुर्बसु। अर्थात जो आर्यों की पांच कबीले का नाम हो गया पुरु, यदु, अनु, द्रहु और तुर्बसु। तो इस प्रश्न के अनुसार पांच कबीलों में कौन शामिल नहीं है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अकिन इन पांच कबीलों में शामिल नहीं था। नेक्स्ट सत्तावन नंबर प्रश्न है, आर्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं गलत कथन का चयन करना। ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न में हमें गलत स्टेटमेंट का चयन करना है। तो पहला देखिए, भारत में आर्यों का आगमन पंद्रह सौ ईसा पूर्व से कुछ ही वर्ष पहले माना जाता है, यह बिल्कुल सही है। और दूसरा, आर्यों ने भारत में सर्वप्रथम सैंधव प्रदेश में बसना प्रारंभ किया था, यह भी सही है। और तीसरा, आर्य शब्द संभवतः श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है, यह भी सही है। अर्थात पहला, दूसरा एवं तीसरा, यह जो तीनों स्टेटमेंट है वह सही है। तो इस प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अर्थात उपरोक्त में से कोई भी कथन गलत नहीं है।
अट्ठावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस ग्रंथ में सबसे पहले वर्ण शब्द का प्रयोग या वर्ण शब्द का वर्णन सबसे पहले किस ग्रंथ में मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात ऋग्वेद में सबसे पहले वर्ण। और वर्ण के अलावा यदि दास शब्द का भी प्रयोग बात किया जाए कि दास शब्द का सर्वप्रथम वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है, तो वर्ण एवं दास इन दोनों शब्द का वर्णन सर्वप्रथम ऋग्वेद में मिलता है। इसके अतिरिक्त यह जो वर्ण है तो उस समय आप सारे लोग जानते हो कि मुख्य रूप से चार प्रकार की वर्ण व्यवस्था थी, ब्राह्मण, ब्राह्मण के अतिरिक्त क्षत्रिय और क्षत्रिय, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र, चार प्रकार की वर्ण व्यवस्था थी जो कि वैदिक कालीन समय में प्रचलित थी। और इन वर्णों का सर्वप्रथम वर्णन ऋग्वैदिक समाज ऋग्वेद में सबसे पहले मिलता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बात करते हैं। तो नेक्स्ट उनसठवां नंबर प्रश्न है, ऋग्वेद के संबंध में असत्य कथन का चयन करें, अर्थात ऋग्वेद के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। पहला देखिए, चारों वेदों में सर्वाधिक प्राचीन इस वेद में आर्यों की राजनीतिक प्रणाली एवं इतिहास के विषय में जानकारी प्राप्त होती है, बिल्कुल सही। दूसरा कि ऋग्वेद में दस मंडल हैं, यह भी सही है। और तीसरा, ऋग्वेद में ऋचाओं की कुल संख्या दस हजार पाँच सौ बावन है, यह भी सही है। और चौथा कि इस वेद से यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है, यह गलत है क्योंकि यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता हमें किस वेद से चलता है, तो यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी विधि विधानों का वर्णन किया गया है। तो इस प्रश्न के अनुसार गलत स्टेटमेंट है ऑप्शन नंबर डी, अर्थात यज्ञ संबंधी विधि विधानों का वर्णन ऋग्वेद की बजाय यजुर्वेद में देखने को मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट है हस्तलिखित ऋचाएं ऋग्वेद के आठवें मंडल में है, यह भी सही है। नेक्स्ट की चार वर्ण का उल्लेख ऋग्वेद के दसवें मंडल में किया गया है, यह भी सही है। और नेक्स्ट की सोम को समर्पित ऋग्वेद के सातवां मंडल में है, यह गलत है क्योंकि यह सातवें मंडल के स्थान पर और जो नौवां मंडल है वह भगवान सोम को समर्पित है। तो इस प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात नौवां मंडल है जो कि सोम को समर्पित है। नेक्स्ट है इकसठवां नंबर प्रश्न है, ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णन किस नदी का आया है, अर्थात ऋग्वेद में किस नदी का सर्वाधिक बार वर्णन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात सिंधु नदी को ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णन किया गया है। यदि सरस्वती नदी की बात करें तो ऋग्वेद में सरस्वती नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी के रूप में जाना जाता था। सर्वाधिक पवित्र नदी के हैं यहाँ नदीतमा के रूप में सरस्वती नदी को ही जाना जाता था। तो आप लोग इसे, इसे भी याद रखिए कि ऋग्वेद में सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती को जाना जाता था। लेकिन यदि प्रश्न पूछ लिया जाता है कि सर्वाधिक बार वर्णन किस नदी का किया गया है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अर्थात सिंधु नदी का ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णन किया गया है। नेक्स्ट बासठ नंबर प्रश्न है, मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं, माता अन्न पीसने वाली हैं, कवि अंगिरस का यह कथन ऋग्वेद के किस मंडल में वर्णित है? देखिए यह जो प्रश्न है, इसमें एक स्टेटमेंट दिया गया है जो कि ऋग्वेद से किसी मंडल से संबंधित में इसका वर्णन किया गया है। तो स्टेटमेंट है कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं, माता अन्न पीसने वाली है, कवि अंगरीश का जो यह कथन है उसका वर्णन ऋग्वेद के किस मंडल में किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऋग्वेद के पहले मंडल में कवि अंगरीश द्वारा रचित इस, इस कथाओं का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट चौंसठ नंबर प्रश्न है, वैदिक नदी और उसका आधुनिक नाम का सही मिलान करना है। तो देखिए यह चौंसठ नंबर प्रश्न है कि वैदिक नदी और उसका आधुनिक नाम का सही मिलान करें। यदि वितस्ता की बात करें तो वितस्ता का वर्तमान समय जो नया नाम है वह झेलम है, अर्थात ए का हो जाएगा एक। नेक्स्ट है परुष्णी, परुष्णी को वर्तमान समय में रावी नदी के नाम से जानते हैं तो बी का हो जाएगा चार। नेक्स्ट है बिपाशा, बिपाशा को वर्तमान समय में ब्यास के नाम से जानते हैं तो सी का हो जाएगा दो। और नेक्स्ट है शत्रुदी, शत्रुदी को वर्तमान समय में सतलज के नाम से जानते हैं तो डी का हो जाएगा तीन। तो इस प्रश्न के अनुसार आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात एक, चार, दो एवं तीन। नेक्स्ट प्रश्न है, अफगानिस्तान का वर्तमान वह नदी जिसका वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। तो ध्यान दीजिए, प्रश्न कह रहा है कि वर्तमान समय में अफगानिस्तान की वह कौन सी नदी है जिनका वर्णन ऋग्वेद में किया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात कुर्रम एवं काबुल, ये दो ऐसी नदियां हैं जो कि अफगानिस्तान में बहती हैं और इनका वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है छियासठ नंबर प्रश्न कि राजशेखर ने किस नदी को आर्यावर्त और दक्षिणापथ को विभाजित करने वाली रेखा माना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए, अर्थात राजशेखर ने नर्मदा नदी को आर्यावर्त एवं दक्षिणापथ के बीच विभाजित करने वाली रेखा के रूप में माना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात नर्मदा। नेक्स्ट सड़सठ नंबर प्रश्न है, ऋग्वेद में मरुस्थल के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ऋग्वेद में मरुस्थल के लिए मुख्य रूप से धन्व शब्द का प्रयोग किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात धन्व। नेक्स्ट सड़सठ नंबर प्रश्न है, आर्यों के लिए ब्रह्मर्षि देश का संबंध निम्न में, निम्न में से किस क्षेत्र से था। तो देखिए प्रश्न है कि आर्यों के लिए ब्रह्मर्षि देश का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए, अर्थात गंगा यमुना क्षेत्र को आर्यों के द्वारा ब्रह्मर्षि देश की संज्ञा दी गई है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब यदि बिहार क्षेत्र की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, यह जो बिहार क्षेत्र के लिए कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है, कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है बिहार क्षेत्र के लिए।
तो आप लोग इसे भी याद रखिए, कीकट शब्द का प्रयोग किस क्षेत्र के लिए किया गया है, तो बिहार क्षेत्र के लिए कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट उनहत्तर नंबर प्रश्न है, आर्यों की विजयी होने के कारणों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? तो देखिए घोड़ा चालित रथ बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है कांसे के अच्छे उपकरण, यह भी सही है। नेक्स्ट है कवच, यह भी सही है, लेकिन जो ऑप्शन नंबर डी है अर्थात गाय, वह गलत है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात आर्यों की विजयी होने का एक प्रमुख कारण गाय बिल्कुल नहीं था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार करें एवं सत्य कथन का चयन करिए। ध्यान दीजिए, प्रश्न कर रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो देखिए पहला है कि गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ऋग्वेद में किया गया था, यह बिल्कुल सही है। और दूसरा कि गोत्र प्रथा की स्थापना उत्तर वैदिक काल में हुई थी, यह भी सही है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात एक एवं दो दोनों ही सही है। नेक्स्ट है दशराज युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में है? तो देखिए यह जो दशराज युद्ध है उसका उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात सातवां मंडल। अब यदि दशराज दशराज युद्ध की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, यह जो दशराज युद्ध है वह रावी नदी के तट पर या परुष्णी नदी के तट पर राजा सुदास एवं दस जन के मध्य लड़ा गया था। सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि किनके मध्य दशराज युद्ध लड़ा गया था, तो एक हो जाएगा राजा सुदास और दूसरा जो है वह दस जन है। राजा सुदास एवं दस जन के मध्य दशराज युद्ध लड़ा गया था। चलिए बहत्तर नंबर प्रश्न की ओर हम लोग मूव करते हैं। तो बहत्तर नंबर प्रश्न है, आर्यों के प्रशासनिक इकाई का आरोही क्रम है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात कुल, उसके बाद ग्राम, उसके बाद बीस, उसके बाद जन, उसके बाद राष्ट्र। अर्थात कुल, ग्राम, बीस, जन, राष्ट्र, यह जो है वह आर्यों के प्रशासनिक इकाई का आरोही क्रम है। अब यदि हम लोग कुल का प्रधान की बात करें तो देखिए यह जो सपोज प्रश्न पूछ ले जाते हैं कि कुल का प्रधान कौन था, तो यह जो कुल है इसका प्रधान कहलाता था कुलप। कुल का जो प्रधान था वह कुलप कहलाता था। ग्राम, यदि ग्राम का प्रधान की बात करें तो ग्राम का प्रधान ग्रामिणी कहलाता था। ध्यान दीजिएगा, ग्राम का प्रधान ग्रामिणी कहलाता था। बीस, बीस का प्रधान बीसपति कहलाता था। तो आप लोग इसे याद रखिए, बीस का प्रधान बीसपति। और यह जो जन है तो जन का प्रधान राजन कहलाता था। जन का प्रधान राजन को कहते थे। तो याद रखिए आर्यों के प्रशासनिक इकाई की आरोही क्रम है कुल, ग्राम, बीस, जन एवं राष्ट्र। और कुल का प्रधान कुलाप, ग्राम का प्रधान ग्रामणी, बीस का प्रधान बीसपति और जन का प्रधान राजन कहलाता था। नेक्स्ट सेवेंटी थ्री नंबर प्रश्न है, सही मिलान करना है। एक तरफ वेद दिया हुआ है, दूसरे तरफ उस वेद से संबंधित विषय दिया हुआ है। तो देखिए यदि ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में ईश्वर की महिमा का वर्णन किया गया है, तो ए का आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट है यजुर्वेद। यजुर्वेद में धार्मिक कर्मकांड का वर्णन किया गया है, तो बी का हो जाएगा तीन। नेक्स्ट है सामवेद। सामवेद में मुख्य रूप से संगीत का वर्णन किया गया है, तो सी का हो जाएगा एक। और डी अथर्ववेद। अथर्ववेद में मुख्य रूप से जादू टोना का वर्णन किया गया है, तो डी का हो जाएगा चार। जादू टोना एवं औषधि का वर्णन अथर्ववेद में किया गया है, तो डी का हो जाएगा चार। तो इस प्रकार से सेवेंटी थ्री का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात तो दो तीन एक एवं चार। सेवेंटी फोर पर चौहत्तरवां नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वेद गद्य एवं पद्य दोनों में रचित है? अर्थात प्रश्न है कि कौन सा ऐसा वेद है जिसमें गद्य एवं पद्य दोनों के रूप में रचित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन में बी, अर्थात यजुर्वेद का वर्णन गद्य एवं पद्य दोनों में रचित किया गया है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात, यह जो यजुर्वेद है इसमें हमें बलिदान प्रथा का वर्णन देखने को मिलता है। तो आप लोग इसे याद रखिए, यजुर्वेद में किस प्रथा का वर्णन या बलिदान प्रथा का वर्णन किस वेद में देखने को मिलता है, तो जो यजुर्वेद है उसमें बलिदान प्रथा का वर्णन देखने को मिलता है। चलिए पचहत्तरवां नंबर प्रश्न की ओर हम लोग मूव करते हैं और आज का यह लास्ट प्रश्न होगा। प्रश्न है, किस ग्रंथ को भारतीय संगीत का मूल जनक या भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन में बी, अर्थात सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आज का जो है सेशन था समाप्त हुआ। बहुत शीघ्र ही हम लोग अन्य पचहत्तर प्रश्न की को लेकर हम आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तो आज का यह सेशन तो समाप्त हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद।